नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मुकुल स्टडी में। आज हम पढ़ेंगे सामान्य विज्ञान भाग वन। हम विज्ञान के बारे में पढ़ेंगे, ओके। देखिए, अभी हमारा सीरीज चल रहा है PET EXAM और यूपीएसआई, ये दोनों एग्ज़ाम आने वाला है और ये इसमें टोटल कुछ पचास क्वेश्चन होंगे जो ऑब्जेक्टिव होंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे परीक्षा के लिहाज से। ठीक है दोस्तों, तो वीडियो को अच्छी तरह देखिएगा और आंसर दीजिएगा और कमेंट बॉक्स में बताइएगा आपका कितना सही हुआ। ठीक है दोस्तों, ओके। सबसे पहले हम मोटिवेशन से स्टार्ट करते हैं। मोटिवेशन क्या है आज का? खुद वो बदलाव बनिए जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं। देखिए, बहुत ही बढ़िया मोटिवेशन है। क्या कह रहा है? खुद वो बदलाव बनिए जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं। हम सब बदलाव चाहते हैं दोस्तों, लेकिन कभी अपने आप को बदलना नहीं चाहते। तो सबसे पहले हम अपने आप को बदलें, तब जाके दुनिया वालों के बारे में सोचेंगे। ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन पे। देखिए, पहला क्वेश्चन है, क्लोरोमाइसिटिन क्या है? क्लोरोमाइसिटिन क्या है? प्रतिरोधी है, पीड़ाहर है, प्रति अवसादक है या प्रतिजीवाणिक है? बताइए दोस्तों। देखिए, क्लोरोमाइसिटिन क्या है? प्रतिजीवाणिक है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। क्या है? प्रतिजीवाणिक है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट है, पैरासीटामोल क्या है? बताइएगा। पैरासीटामोल किसके काम आता है? एक पीड़ाहर है, एक प्रतिजैविक है, एक सल्फ सल्फा ड्रग है या पेट का अल्सर बनाता है। बताइएगा पैरासीटामोल क्या है, किस लिए दवा का यूज होता है? देखिए, यह एक पीड़ाहर है, यानी कि ये दर्द निवारक है। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए, पृथ्वी की पपड़ी में विशुद्ध रूप से पाई जाने वाली धातु है। पृथ्वी की पपड़ी में विशुद्ध रूप से पाई जाने वाली धातु है सोडियम, मैग्नीशियम, तांबा, प्लेटिनम। बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बताइएगा। देखिए, तांबा, कॉपर, ठीक है, कॉपर जो है पृथ्वी की पपड़ी में विशुद्ध रूप से पाई जाने वाली धातु है। ओके, अगला बताइए, श्वसन के लिए समुद्री गोताखोरों निम्नलिखित मिश्रण का उपयोग करते हैं। श्वसन के लिए समुद्री गोताखोरों जो समुद्र में जाते हैं खोज करने के लिए गोताखोर, वह श्वसन के लिए किस मिश्रण का उपयोग करते हैं? पहला ऑक्सीजन तथा कार्बन डाइऑक्साइड, दूसरा हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन, तीसरा ऑक्सीजन तथा नाइट्रोजन, चौथा ऑक्सीजन तथा हीलियम। बताइए।
देखिए ऑक्सीजन तथा हीलियम का होता है, ठीक है। समुद्री गोताखोर जब समुद्र में जाते हैं तो सांस लेने के लिए ऑक्सीजन तथा हीलियम का मिश्रण का प्रयोग करते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। ओके, चलिए आगे बताइए। अपमार्जक द्वारा कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न करने का क्या कारण है? अपमार्जक द्वारा कठोर जल के साथ झाग उत्पन्न करने का क्या कारण है? वे कठोर जल में घुलनशील होते हैं, वे रंगहीन पदार्थ होते हैं, सल्फोनिक अम्ल के कैल्शियम तथा मैग्नीशियम लवण में घुलनशील होते हैं, वे कठोर जल के साथ सोडियम कार्बोनेट बनाते हैं। बताइए कौन सा सही है? देखिए इसमें क्या होगा, सल्फोनिक अम्ल के कैल्शियम तथा मैग्नीशियम लवण जल में घुलनशील होते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए। हाँ, छठा है, लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनने से लगती है? लोहे की वस्तुओं में जंग क्या बनने से लगती है? फेरस क्लोराइड, फेरस और फेरिक हाइड्रोक्साइड का मिश्रण, फेरिक सल्फेट का या फेरिक क्लोराइड? बताइए, बहुत ही आसान क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए किससे, फेरस और फेरिक हाइड्रोक्साइड के मिश्रण से, ठीक है। लोहे की वस्तुओं में जंग का क्या कारण है? फेरस और फेरिक हाइड्रोक्साइड का मिश्रण से। ओके, आगे बताइए, रासायनिक तौर पर हीरा क्या है? रासायनिक तौर पर हीरा क्या है? धातु कार्बोनेट नेटो का मिश्रण, शुद्ध कार्बन, रेत का शुद्ध रूप, कैल्शियम और, और मैग्नीशियम फास्फेट का मिश्रण। बताइएगा रासायनिक तौर पर हीरा क्या है? देखिए क्या है ये, शुद्ध कार्बन है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। हीरा क्या है? शुद्ध रूप से शुद्ध कार्बन है, ठीक है। अगला बताइए, रसोई गैस किसका मिश्रण है? कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड, या ब्यूटेन और प्रोपेन, या ऑप्शन सी है मीथेन और एथिलीन, ऑप्शन डी है कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन। बताइएगा रसोई गैस किसका मिश्रण है? एलपीजी किसका है? ब्यूटेन और प्रोपेन का। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी सही होगा। ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है एलपीजी, ठीक है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस जिसे रसोई गैस कहते हैं। ओके, हाँ आगे बताइए, बिजली के बल्ब के अंदर कौन सी गैस होती है? वायु, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड। बताइए, बिजली के बल्ब के अंदर कौन सी गैस होती है? नाइट्रोजन होती है, नाइट्रोजन होती है। ठीक है, इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, आगे बताइए, पराग शून्य ताप क्या है? पराग शून्य ताप क्या है? किसी भी तापमान पैमाने का आरंभ बिंदु। ऑप्शन बी है सैद्धांतिक सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान। ऑप्शन सी है वह तापमान है जिस पर सभी द्रव पदार्थों के वाष्प जम जाते हैं। ऑप्शन डी है वह तापमान जिस पर सभी पदार्थ वाष्पी प्रवस्था में होते हैं। ठीक है, बताइए, देखिए क्या होगा, सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव संभव तापमान। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। परम शून्य ताप क्या है? सैद्धांतिक रूप से न्यूनतम संभव तापमान। ओके, नेक्स्ट बताइए, पशुओं की हड्डियों तथा दांतों में मुख्य रासायनिक पदार्थ है। पशुओं की हड्डियों तथा दांतों में मुख्य रासायनिक पदार्थ है सोडियम क्लोराइड, शर्करा, कैल्शियम फास्फेट, कैल्शियम सल्फेट। बताइए क्या होगा? Calcium phosphate, option number C सही है। पशुओं के हड्डियों हड्डियों तथा दांतों में मुख्य रूप से रासायनिक पदार्थ क्या है? Calcium phosphate. Okay, phosphate. Okay दोस्तों, चलिए आगे। कार्बन की न्यूनतम मात्रा होती है, कार्बन की न्यूनतम मात्रा होती है इस्पात में, कच्चा, इसको क्या कहते हैं, पिग लोहा में, पिटवा लोहा में या ढलवा लोहा में। बताइए, कार्बन की न्यूनतम मात्रा होती है, देखिए पिटवा लोहा में, पिटवा लोहा में होती है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। अगला बताइए, कोयले की खानों में कार्बनिक तत्व के सड़ने से बनने वाली मार्श गैस है। मार्श गैस पूछ रहा है, carbon dioxide, methane, ethane, carbon monoxide. क्या होगा? मीथेन। ऑप्शन नंबर बी सही है। मार्श गैस मीथेन को ही कहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसको याद रखिएगा। आगे है, सिरका की प्रकृति अम्लीय है क्योंकि इसमें होता है सिट्रिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, एसिटिक अम्ल। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए एसिटिक अम्ल, देखिए दोस्तों इस टाइप का क्वेश्चन हर बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो इस बार भी क्या है आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। सिरका की प्रवृत्ति प्रकृति अम्लीय है एसिटिक अम्ल का। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं, पंद्रहवां क्वेश्चन, नींबू तथा संतरे में पाए जाने वाला अम्ल है। बहुत ही आसान है, बताइए, नींबू तथा संतरे में पाए जाने वाला अम्ल है एसिटिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सिट्रिक अम्ल या ऑक्सैलिक अम्ल।
देखिए क्या होगा, सिट्रिक अम्ल। ऑप्शन नंबर सी सही है। नींबू तथा संतरे में पाए जाने वाला अम्ल है साइट, सिट्रिक अम्ल। ओके, नेक्स्ट बताइएगा, फोटोग्राफिक प्लेटों को काले कागज़ों से ढक कर रखा जाता है क्योंकि, फोटोग्राफिक प्लेटों को काले कागज़ों से ढक कर रखा जाता है क्योंकि, बताइएगा। कागज़ के सेलुलोज एसीटेट को ताज़ा रखना आवश्यक है। सूर्य की किरणों वाले कागज़ों के द्वारा आसानी से अवशोषित हो जाते हैं, जाती है तथा फिल्म डेवलप में सहायक होती हैं। ऑप्शन सी है प्लेट पर लगा सिल्वर रजत ब्रोमाइड प्रकाश के प्रति अति संवेदनशील है, काला है कागज़ उसे प्रकाश के संपर्क में नहीं आने देता। ओके, ऑप्शन डी है सिल्वर ब्रोमाइड का धात्विक चांदी में बदलना आवश्यक है। बताइए सोलहवां का क्या होगा? देखिए क्या होगा सोलहवां का, प्लेट पर लगा सिल्वर रजत ब्रोमाइड प्रकाश के प्रति अति संवेदनशील है, काला कागज उसे प्रकाश के संपर्क में नहीं आने देता। ऑप्शन नंबर सी सही है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रहवां क्वेश्चन है, यद्यप रोशन बल्ब के भीतर का तापमान लगभग 2700 डिग्री सेंटीग्रेड है तथा फिलामेंट जल नहीं जाता, फिलामेंट जल नहीं जाता क्योंकि जिस धातु से यह बना होता है वह अग्नि प्रतिरोधी होता है। जलने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन बल्ब में मौजूद नहीं होती है क्योंकि बल्ब निर्वातित होता है तथा उसमें अशुद्ध नाइट्रोजन या अक्रिय गैसें भरी जाती हैं। ऑप्शन सी है यह संवृत तंत्रों में नहीं जलता है। ऑप्शन डी है यह अधात्विक पदार्थ से बना होता है। बताइएगा। देखिए क्या होगा, जलने के लिए आवश्यक ऑक्सीजन बल्ब में मौजूद नहीं होती है क्योंकि बल्ब के निर्वातित, निर्वातित होता है। बल्ब क्या होता है, निर्वाच-, निर्वातित होता है तथा इसमें अशुद्ध नाइट्रोजन और अक्रिय गैसें भरी जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, सही होगा। अठारहवां क्वेश्चन चलते हैं। हाइड्रोजन से सबसे अधिक यौगिक बनाने वाला तत्व है, हाइड्रोजन से सबसे अधिक यौगिक बनाने वाला तत्व है कौन सा है? देखिए कार्बन। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। हाइड्रोजन से सबसे अधिक यौगिक बनाने वाला तत्व कौन सा हो जाएगा? कार्बन हो जाएगा। ओके, चलिए आगे बताइए, आग बुझाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस है। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। आग बुझाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस है carbon monoxide, sulphur dioxide, carbon dioxide. बताइएगा।
देखिए कार्बन डाइऑक्साइड पता होगा आपको, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड आग बुझाने वाली, आग बुझाने के लिए काम आने वाली गैस है। चलिए बीसवां क्वेश्चन बताइए। लौह अयस्क से लोहे का उत्पादन निम्नलिखित प्रक्रम में होता है। लौह अयस्क से लोहे का उत्पादन निम्नलिखित प्रक्रम से होता है। क्लोरीनीकरण, अपचयन, प्रभाजी, आसवन, विद्युत अपघटन। बताइएगा। देखिए अपचयन से होता है, ऑप्शन नंबर बी सही है। लौह अयस्क के लोहे से उत्पादन निम्नलिखित प्रक्रम से होता है, अपचयन से होता है। बीस का क्या हो जाएगा? बी। इक्कीसवां बताइएगा, जल के साथ स्वच्छ विलयन नहीं बनाने वाला यौगिक है। बेंजोइक अम्ल, शर्करा, बेकिंग पाउडर, कास्टिक सोडा। आसान क्वेश्चन है, क्या होगा बताइए? बेंजोइक अम्ल होगा, ठीक है। जल के साथ स्वच्छ विलयन नहीं बनाने वाला यौगिक है बेंजोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर ए सही है, ठीक है दोस्तों। चलिए बाईसवां बताइए, उच्च तापमान तथा दाब पर गर्म करने से मोमीय ठोस में बदले बदल जाने वाली गैस है। उच्च तापमान तथा दाब पर गर, गर्म से मोमी ठोस में बदल जाने वाली गैस है। क्लोरीन, हाइड्रोजन, एसिटिलीन, एथिलीन। क्या होगा? एथिलीन होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी सही है। उच्च तापमान दाब पर गर्म करने से मोमी ठोस बदल जाने वाली गैस कौन सी होती है? एथिलीन होती है। ऑप्शन नंबर डी सही है। तेईसवां बताइए, उर्वरक में निम्नलिखित तत्व उपलब्ध नहीं है। उर्वरक में निम्नलिखित तत्व उपलब्ध नहीं है। नाइट्रोजन, हाइड्रोजन, क्लोरीन, फास्फोरस। ठीक है, तेईसवां क्या होगा? सी होगा, क्लोरीन, ठीक है। उर्वरक में निम्नलिखित तत्व उपलब्ध नहीं है, क्या नहीं है? क्लोरीन नहीं है। बाकी नाइट्रोजन है, हाइड्रोजन है, फास्फोरस है। क्लोरीन क्या है? नहीं है। ओके दोस्तों, इसको ध्यान रखिएगा। चलिए चौबीसवां क्वेश्चन बताइए, हीरा उसी एक तत्व से बना है जिससे बना है साधारण लवण, शर्करा, ग्रेफाइट, क्लोरोफार्म। हीरा उसी एक तत्व से बना है। चौबीसवां बताइएगा, ग्रेफाइट, ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है। हीरा उसी तत्व से बना है जिससे बना है ग्रेफाइट, ठीक है दोस्तों। अगला है बताइएगा, पौधों की वृद्धि के लिए सबसे महत्वपूर्ण यौगिक निम्नलिखित में से बने होते हैं। पच्चीसवां है, पौधों की वृद्धि के लिए महत्वपूर्ण यौगिक निम्नलिखित में से बने होते हैं कार्बन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर। देखिए नाइट्रोजन, ठीक है, ये पौधों को वृद्धि देने में करने में योगदान देता है। चलिए आगे बताइए छब्बीसवां, कास्टिक सोडा, कास्टिक सोडा के विलयन को अलसी के तेल के साथ गर्म करने से बने यौगिक को निम्नलिखित में से किस तरह काम में लाया जा सकता है? ईंधन, उर्वरक, साबुन, प्लास्टिक।
क्या होगा? साबुन होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही है। कास्टिक सोडा के विलयन को अलसी के तेल के साथ गर्म करने से बने यौगिक को क्या कहते हैं? साबुन, ठीक है। अगला बताइए, महासागरों से शुद्ध जल किस विधि से प्राप्त किया जाता है? क्वेश्चन है, महासागरों से शुद्ध जल किस विधि से प्राप्त किया जाता है? फिल्टरन, वाष्पीकरण, आसवन, प्रभाजी आसवन। बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, क्या होगा? प्रभाजी आसवन से, ठीक है, इसको याद रखिएगा, प्रभाजी आसवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस प्रक्रम से समुद्र जल से सामान्य लवण प्राप्त किया जाता है? किस प्रक्रम से समुद्र जल सामान्य लवण प्राप्त किया जाता है? ऊर्ध्वपातन, क्रिस्टलन, वाष्पीकरण, फिल्टरन। क्या होगा? वाष्पीकरण से, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही है। ओके दोस्तों, किस प्रक्रम से समुद्र जल से सामान्य लवण प्राप्त किया जाता है? वाष्पीकरण से। ओके, नेक्स्ट है उनतीसवां, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम कौन सा है? बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम कौन सा है? Calcium phosphate, sodium bicarbonate, sodium chloride, sodium carbonate. बताइएगा दोस्तों, बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम पूछ रहा है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, सोडियम बाइकार्बोनेट। देखिए दोस्तों, ये क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है आप लोग के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है, कपड़े धोने वाला सोडा क्या है? कपड़े धोने वाला सोडा क्या है? तीसवां क्वेश्चन है, बताइएगा। सोडियम क्लोराइड, जल योजित sodium carbonate, sodium bicarbonate, calcium carbonate. देखिए, जल योजित सोडियम कार्बोनेट, कपड़े धोने वाला सोडा क्या है? जल योजित सोडियम कार्बोनेट। अगला क्वेश्चन है, कपड़ों के रंग का विरंजन ब्लीचिंग करने वाला अभिकर्मक, ठीक है, है। कपड़ों के रंग का विरंजन करने वाला अभिकर्मक है sodium chloride, sulphur dioxide, carbon dioxide या सल्फर ट्राइऑक्साइड। बताइएगा। देखिए क्या होगा, सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, कपड़ों के रंग का विरंजन करने वाला अभिकर्मक है sulphur dioxide, option number B सही है। ओके, बत्तीसवां बताइएगा, किस ठोस वस्तु को गर्म करने से उसका सीधे गैसीय रूप में परिवर्तित हो जाने का प्रक्रम कहलाता है? किस ठोस वस्तु को गर्म करने से उसका सीधे गैसीय रूप से परिवर्तित हो जाने का प्रक्रम कहलाता है? वियोजक, विलयन, ऊर्ध्वपातन, वाष्पीकरण। देखिए क्या होता है, ऊर्ध्वपातन होता है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ओके दोस्तों, नेक्स्ट बताइए, बारूद निम्नलिखित का मिश्रण है। बारूद निम्नलिखित का मिश्रण है बालू और टीन, टीएनटी, टी एन टी, बालू और टीएनटी, सल्फर रेत व काठ कोयला या चारकोल। तो ऑप्शन सी है नाइट्रेट, सल्फर व काठ कोयला चारकोल, और ऑप्शन डी है टीएनटी का, टीएनटी व को, काठ कोयला चारकोल। बताइएगा।
देखिए क्या होगा, नाइट्रेट, सल्फर व काठ कोयला चारकोल, ठीक है, नाइट्रेट, सल्फर, काठ कोयला, चारकोल, जिसे चारकोल कहते हैं, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। आगे बताइए, खाद्य परीक्षक के रूप में सर्वाधिक उपयोग में लाए जाने वाला पदार्थ है। खाद्य परीक्षक के रूप में सर्वाधिक उपयोग में लाए जाने वाला पदार्थ है सोडियम बाइकार्बोनेट, टार्टरिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, बेंजोइक अम्ल। बताइएगा क्या होगा? बेंजोइक अम्ल, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है। खाद्य परिरक्षक के रूप में सर्वाधिक उपयोग में लाया जाने वाला पदार्थ है बेंजोइक अम्ल। ओके दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी सही था चौंतीसवां का। पैंतीसवां बताइए, दूध दूध निम्नलिखित का उदाहरण है निलंबन, जेल, पायस, झाग। क्या होगा? पायस होगा। दूध किसका उदाहरण है? पायस का। ओके, ऑप्शन नंबर सी सही था। छत्तीसवां बताइए, वैज्ञानिक उपकर उपकरणों में पराबैंगनी किरणों को गुजारने के लिए सिलिका का शुद्ध क्रिस्टली रूप है। सोडा कांच, पाइरेक्स कांच, कॉर्निक कांच, क्वार्टर कांच। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, बताइएगा। देखिए इसमें क्या होगा? क्वार्टज कांच। कौन सा होगा? क्वार्टज कांच, ऑप्शन नंबर डी सही है, ठीक है दोस्तों। सैंतीसवां बताइए, कपूर का आसानी से शोधन करने का प्रक्रम है। ऊर्ध्वपातन, क्रिस्टलन, आसवन, अवसादन। बताइएगा। देखिए ऊर्ध्वपातन, ठीक है, कपूर का आसानी से शोधन करने का क्या प्रक्रम है? ऊर्ध्वपातन है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अड़तीसवां बताइए, गैसोलीन को निम्नलिखित में से मिश्रित करके गैस गैसोहाल बनाते हैं। गैसोलीन को निम्नलिखित में से मिश्रित करके गैसोहाल बनाते हैं। Methyl alcohol, tetraethylate, ethyl alcohol, butane. बताइए कौन सा सही है ऑप्शन अड़तीसवां का? देखिए अड़तीसवां का C, ethyl alcohol, option number C सही है। एथिल एल्कोहल गैसोलीन को निम्नलिखित मिश्रित करने का गैसोहल बनाता है, ठीक है। अगला बताइए, बीज बोते समय सामान्यतः काम में लाए जाने वाले उर्वरक में होता है नाइट्रोजन, पोटास, फास्फोरस, कैल्शियम। क्या होता है? नाइट्रेट। नाइट्रेट होता है। बीज बोते समय सामान्यतः काम में लाए जाने वाला उर्वरक क्या होता है? नाइट्रेट होता है। ओके दोस्तों, चलिए इसमें बताइए, भोजन पकाते समय अधिकतम नष्ट होने वाला पदार्थ है वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन।
क्या होता है? विटामिन, ठीक है। भोजन पकाते समय अधिकतम नष्ट होने वाला पदार्थ क्या है? विटामिन है। ओके दोस्तों, अगला बताइए, इकतालीसवां है, रेफ्रि रेफ्रिजरेटर में प्रशीतलक का काम करने वाला द्रव है द्रवीय कार्बन डाइऑक्साइड, द्रवीय नाइट्रोजन, द्रवीय अमोनिया, अतिशीतलक जल। बताइएगा। इकतालीस का सी, द्रवीय अमोनिया, ठीक है। रेफ्रिजरेटर में प्रशीतलक का काम करने वाला द्रव है द्रवीय अमोनिया। ओके, चलिए बयालीसवां क्वेश्चन, एथेनॉल के अत्यधिक सेवन से जिस अंग को हानि पहुंचती है उसका नाम है वृक्क, फेफड़े, हृदय, यकृत। बयालीसवां बताइएगा क्या है? यकृत है। ठीक है दोस्तों, क्या है? यकृत है। चलिए तैंतालीसवां बताइए, पीने वाला सोडा होता है उदासीन, ऑक्सीकारक, प्रकृति से अम्लीय या प्रकृति के से क्षारीय। बताइएगा। तैंतालीस का है पीने वाला सोडा क्या होता है? देखिए पीने वाला सोडा क्या होता है? प्रकृति से अम्लीय होता है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ओके, हम्म, आगे बताइए, रसो चिकित्सा का संबंध निम्न में से है। रसो, ये रसो है, चिकित्सा का संबंध निम्न में से है औद्योगिक इंजीनियरिंग, युद्धों में रसायनों के उपयोग, रोगों के उपचार में रसायनों का उपयोग और अध्ययन, या ऑप्शन डी है खाद्य उद्योग में रसायनों का उपयोग। बताइएगा रसो चिकित्सा का संबंध किससे है? चौवालीसवां क्वेश्चन है, किससे है? रोगों के उपचार में रसायनों का उपयोग और अध्ययन। ऑप्शन नंबर सी सही है, रसो चिकित्सक से। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट है कोलेस्ट्रॉल है। कोलेस्ट्रॉल क्या है? क्लोरोफिल का प्रकार, क्लोरोफार्म का व्युत्पन्न, जीव वसा में पाए जाने वाला वसा अल्कोहल या क्रोमियम लवण। बताइएगा क्या है? जीव जीव वसा में पाए जाने वाला वसा अल्कोहल होता है कोलेस्ट्रॉल। ठीक है, अगला है डीडीटी। अगला है डी डी टी, उस रसायन का नाम है जो निम्नलिखित तरह उपयोग किया जाता है, प्रतिरोधी, प्रतिजैविक, कीटनाशक, उर्वरक। बताइएगा कौन सा सही है? कीटनाशक। ठीक है, क्या है डीडीटी? उस रासायनिक नाम जो निम्नलिखित का उपयोग होता है, किस लिए उपयोग होता है? कीटनाशक के रूप में। ओके दोस्तों, नेक्स्ट है धूल और ग्रीस को सतह से साफ करने वाले पदार्थ को कहते हैं। धूल और ग्रीस को सतह से साफ करने वाले पदार्थ को कहते हैं अपमार्जक, स्नेहक, विरंजक, अपचायक।
बताइएगा सैंतालीसवां। देखिए अपमार्जक कहते हैं, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट बताइए अड़तालीसवां, आसानी से झाग नहीं देने वाला जल कहलाता है। मृदु जल, कठोर जल, भारी जल, खनिज जल। कौन क्या कहलाता है? कठोर जल। ऑप्शन नंबर सी सही होगा, ठीक है। आसानी से झाग नहीं देने वाला जल क्या कहलाता है? कठोर जल। ओके दोस्तों, ओके बताइएगा उनचासवां, अक्रिय गैसें जल में मिश्रणी होती हैं, अस्थायी नहीं होती हैं, रासायनिक रूप से अभिक्रियाशील नहीं होती हैं, रासायनिक रूप से अति क्रियाशील होती हैं। बताइए कौन सा सही है? देखिए अक्रिय गैसें रासायनिक रूप से अभिक्रियाशील नहीं होती हैं, तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। ठीक है दोस्तों, अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट आएँ और वीडियो को देखें, लेक्चर को देखें। ठीक है दोस्तों, चलिए लास्ट क्वेश्चन है पचासवां, रंग बंधक, रंग बंधक वह पदार्थ है जो क्या है, कपड़ों पर रंग पक्का करने के काम आता है, विरंजक का काम करता है, रंग को प्र, प्रगाढ़ बनाने के लिए सक्षम है। ऑप्शन डी अत्यंत कठोर ठोस होते हैं। रंग बंधक क्या है? क्या है ये? कपड़ों पर रंग पक्का करने के काम आता है। रंग बंधक क्या होता है? कपड़ों पर रंग पक्का करने के काम आता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। ठीक है दोस्तों, ओके, पचास क्वेश्चन पूरे हुए। आप लोग बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आपको किसी और प्रकार का टॉपिक चाहिए तो दोस्तों मुझे बता दीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको वो वीडियो अवेलेबल कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, ओके, थैंक यू।